लकीरों पे क्यों विश्वास करना? अरे भाई, हाथों के लकीरों पे क्यों विश्वास करना? किस्मत तो उनका भी बनता है, किस्मत तो उनका भी बनता है जिनका हाथ नहीं होता। जी हाँ दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि हमारे से कुछ नहीं होगा, लेकिन आपसे बहुत कुछ होने वाला है। अगर आपने ठान लिया है तो आपके दिल में जज्बा है, जुनून है, तो आप सही में कुछ कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार आपका अपना YouTube channel studywithok में, और आज हम पढ़ने वाले हैं आपके हिंदी इलेक्टिव के जो पूछा जाता है लेखन माध्यम और व्याकरण से जितने सारे एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सारे एमसीक्यू क्वेश्चन को इसमें कवर करने वाले हैं। भाई अगर इस वीडियो को आपने देख लिया तो सही में कहता हूं आज के जो एग्जाम है ना उसमें कुछ ना कुछ क्वेश्चन इससे मिल ही जाएगा, मैं वादा के साथ कहता हूं। भाई इस वीडियो में हम कवर करने वाले बहुत सारे एमसीक्यू क्वेश्चन, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। हम लोग लाइव नहीं दे रहे हैं, फिर भी आपको 10-15 मिनट के माध्यम से सारे एमसीक्यू क्वेश्चन को कवर करवा रहे हैं, इसलिए आप लोग सारे वीडियो को जरूर ध्यान से देखिए एग्जाम जाने से पहले, ठीक है। तो चलिए इस सुपर फास्ट वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर यहाँ फोर को देखते हैं, क्या कह रहा है कि रेडी खीर वन जाना मुहावरे का क्या अर्थ है भाई। तो रेडी खीर वन जाना मुहावरे का जो अर्थ होता है ना, वो काम कठिन हो जाना होता है। क्या होता है? काम कठिन हो जाना हो जाता है। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है। अगला जो क्वेश्चन है भाई वो है भाववाचक संज्ञा का उदाहरण है, ठीक है। तो भाववाचक का जो संज्ञा, जो भाव किसमें इसमें प्रकट हो रहा है भाई, तो इसमें देखिए कठोर में है ना वो भाव, भाव है ना उसका प्रकट हो रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है भाई। आपके abhivyakti aur madhyam से ये सारे क्वेश्चन है, इसको भी हम लोग करके जाएंगे। अगर नहीं करेंगे तो भाई हम लोग को डर लगता रहेगा कि भाई कौन सा क्वेश्चन पूछा गया, कौन सा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, इसलिए हम लोग पढ़ के जाएंगे। पढ़ के जाएंगे तो हम लोग को डर ही नहीं रहेगा, कुछ भी डर नहीं रहेगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं भारत में पहला छापाखाना कब खोला गया था भाई। छापाखाना जो पहला खोला गया था वो गोवा में खोला गया था। किसके द्वारा खोला गया था भाई? तो पुर्तगालियों के द्वारा खोला गया था, याद रखिएगा। छापाखाना पहला कहाँ खोला गया था? गोवा में खोला गया था। किसके द्वारा? पुर्तगालियों के द्वारा। कब खोला गया था? तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। कब? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में खोला गया था। आगे देखते हैं, आगे क्या है कि जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम कौन है, ठीक है। जनसंचारों में सबसे पुराना माध्यम कौन है? तो आप देखिए प्रिंट माध्यम जो है सबसे पुराना माध्यम है। श्रव्य माध्यम मतलब सुनने वाला रेडियो माध्यम, और दृश्य माध्यम मतलब देखने वाला अर्थात टीवी माध्यम, इंटरनेट माध्यम अर्थात मोबाइल, इंटरनेट, ये सब जो है ये आजकल फिलहाल आया है, लेकिन प्रिंट माध्यम जो है वो बहुत पहले से चल रहा है, ठीक है। आगे चलिए, आगे देखते हैं कि मुद्रण की शुरुआत कब हुई थी भाई। मुद्रण की शुरुआत कब कहाँ से हुई थी भाई? तो चीन से हुई थी, ठीक है। मुद्रण की शुरुआत किस देश से हुई थी? तो चीन से हुई थी। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है कि तुरंत घटी घटनाओं का, ठीक है, तुरंत घटी घटनाओं की जानकारी जनसंचार के किस माध्यम द्वारा दिया जाता है, ठीक है, किसके द्वारा दिया जाता है? तुरंत घटी घटनाओं को अगर देखा जाए, देखिए यहाँ पे नहीं दिया जाता है, इसमें लिखा है नहीं दिया जाता है, ठीक है।
जनसंचार की जानकारी तुरंत नहीं दिया जाता है। तो भाई रेडियो में हम लोग लाइव तुरंत आ सकते हैं कि नहीं, तुरंत दिखा सकते हैं। उसके बाद टेलीविज़न में हम लोग लाइव आ सकते हैं, इंटरनेट में तुरंत लाइव आ सकते हैं, लेकिन समाचार जो है ना ये एक दिन के बाद हम लोग समाचार को दे सकते हैं, इसीलिए तुरंत घटी घटनाओं को हम लोग संभव नहीं है समाचार पत्र में देने का, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है कि समाचार शैली क्या कहलाती है। समाचार शैली क्या कहलाती है भाई, तो उल्टा पिरामिड कहलाती है, ठीक है, उल्टा पिरामिड शैली कहलाती है। आगे देखते हैं समाचार पढ़ने को वाले को क्या कहते हैं, समाचार पढ़ने वाले को क्या कहते हैं भाई, ठीक है, वाचक कहते हैं, श्रोता कहते हैं, दृष्टा कहते हैं, प्रतिवेदक कहते हैं। भाई वाचक मतलब बोलने वाला होता है, श्रोता सुनने वाला होता है, और दृष्टा मतलब देखने वाला होता है, समझ समझ गए ना। तो इसमें क्या होगा, दृष्टा होगा, ठीक है, देखने वाला। समाचार पत्र पढ़ने वाले को क्या कहते हैं, तो दृष्टा। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है कि फ्रीलांसर पत्रकार का कार्य है, फ्रीलांसर हो कौन सा कार्य करता है, ठीक है। फ्रीलांसर मतलब क्या होता है, जो अलग अलग कार्यों को करता है ना। तो फ्रीलांसर किसी एक समाचार पत्र के लिए नियमित लिखना, भुगतान के आधार पर अलग अलग समाचार पत्रों के लिए लिखना, किसी समाचार पत्र के लिए निश्चित मानदेय पर काम करना। तो इसका सही आंसर क्या होगा भाई, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भुगतान के आधार पर अलग अलग समाचार पत्रों के लिए लिखना, ठीक है। आगे चलिए, आगे चलते हैं, आगे क्या है भाई, आगे देखते हैं भाई, आगे क्या कह रहा है हमारा, कह रहा है यहाँ पे कि कविता की पहली शर्त क्या है। देखिए कविता हम लोग लिखते हैं ना भाई, तो उसमें पहला शर्त क्या रहता है, शब्दों से मेल जोल जी, ये तो रहता है। चलिए देखते हैं, ज्ञान विज्ञान, ध्वनि से, ध्वनियों से खेल या स्मृति चित्र। तो सही इसका आंसर क्या होगा भाई, तो इसका आंसर फोर हो जाएगा, स्मृति से चित्र हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे क्या है, साहित्य की कौन सी विद्या पढ़ने और सुनने के साथ साथ देखने के तत्व के अंदर समेटे हुए है, ठीक है। तो क्या है भाई, हम लोग को क्या कह रहा है कि विद्या के कौन सा सुनने, पढ़ने और देखने के लिए सारा इसमें साधन है, तो किसमें होता है भाई, तो देखिए कविता हम लोग सुनते हैं, नाटक है जो, उसको क्या करते हैं, तो सुनते हैं और उसको सुनते हैं और थोड़ा स्मरण करते हैं, ठीक है। कहानी भी हम लोग सुनते हैं, डायरी भी सुनते हैं और देखते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहा है कि सुनने और देखने के तत्व को अंदर समेटे हुआ है, ठीक है। तो इसमें क्या सुनते हैं और देखते भी हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, उसका सही आंसर क्या होगा आप लोग बताइए, क्या हो जाएगा, डायरी हो जाएगा, ठीक है ना, डायरी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है कि कहानी का केंद्रित बिंदु क्या कहलाता है। कहानी का जो केंद्रित बिंदु क्या कहलाता है भाई, उद्देश्य, कथानक कहता कहलाता है, संवाद कहलाता है, चरम उत्कर्ष कहलाता है। कहानी का केंद्रित बिंदु क्या कहलाता है भाई, तो इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर क्या हो जाएगा भाई, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ना, बी नंबर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है, चलिए आगे देखते हैं भाई।
आगे है हमारा व्याकरण से है कि विकल शब्द का अर्थ है। तो विकल शब्द का क्या अर्थ होता है? तो व्याकुल होता है। क्या होता है भाई? व्याकुल होता है। चलिए आगे देखा, आगे आपका ये ग्रामर से दिया गया है कि कूटज के पौधे की क्या विशेषता है। तो इसमें क्या होगा? अपराजय विषाण शक्ति हो जाएगा, स्वावलंबन हो जाएगा, आत्मविश्वास होगा, इसमें सभी हो जाएगा, ठीक है। इसका क्या हो जाएगा? कुटज पौधे का क्या विशेषता है भाई? तो इनमें से सभी है। चलिए आगे देखा जाए, चलिए आगे यहाँ पे देखते हैं आगे क्या कह रहा है कि जनसंचार माध्यमों में से कौन पुराना माध्यम है। तो भाई कौन सा माध्यम है? तो प्रिंट माध्यम है, आप लोग को पता है। फिर से यहाँ पे दिया गया है निम्न में से कौन समाचार के छह ककारों में सम्मिलित नहीं है। कौन सा ककार है वो सम्मिलित नहीं है? तो आपको पता है कि समाचार में है जो छह ककार है, कौन, क्या, कैसे, कब, किसने, कहाँ, तो इसमें कौन नहीं है? तो ये जैसे जो है ये नहीं है, इसमें शामिल नहीं है, जैसे नहीं है। चलिए आगे देखते हैं, ग्यारह है, ग्यारह क्या कह रहा है भाई कि निम्नलिखित में से कौन सा कविता के महत्वपूर्ण घटक है। कौन कविता के महत्वपूर्ण घटक है? तो इनमें से सभी हो जाएगा, भाषा, शैली और बिंब सारा कविता का जो है वो घटक है। आगे क्या है कि टेलीविजन कैसा माध्यम है? तो टेलीविजन जो है वो दृश्य और श्रव्य दोनों माध्यम है। क्या है? देखा और सुना दोनों जा सकता है। उसके बाद आगे देखते हैं, आगे क्या आ रहा है कि फीचर किस शैली में आता है। तो फीचर जो है ना भाई वो किस शैली में आता है? तो आपको बताइए कौन सा शैली में आता है? विवे-, विवेचनात्मक शैली, ठीक है, विवेचनात्मक शैली में आता है, विवेचनात्मक शैली में आता है। आगे क्या कह रहा है कि समाचार किस शैली में आता है? समाचार किस शैली में आता है? तो उल्टा पिरामिड शैली में आता है। क्या आता है? उल्टा पिरामिड शैली में आता है। आगे क्या कह रहा है कि all India radio A I R, ठीक है, ऑल इंडिया रेडियो का विविध स्थापना कब हुआ था? तो भाई उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में हुआ था। भारत में पहला छापाखाना कहाँ खोला गया था भाई? आपको बताया ना कि गोवा में खोला गया था, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में खोला गया था। किसके द्वारा? तो भाई पुर्तगालियों के द्वारा खोला गया था। चलिए आगे देखते हैं, एंकर बाइट, ठीक है, तो बाइट का क्या अर्थ है? बाइट का जो है वो क्या अर्थ है, ठीक है ना, तो क्या अर्थ है भाई? बाइट मतलब क्या होता है? तो वाक्य होता है, कथन होता है, ठीक है ना, बाइट मतलब कथन हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है, भारत में इंटरनेट का प्रथम दौर कब से माना जाता है? तो प्रथम दौर कब से माना जाता है? तो उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी से माना जाता है, ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे से भारत में इंटरनेट का दौर माना जाता है, अमेरिका द्वारा स्थापित किया गया था ना। चलिए आगे देखते हैं, हमारा आगे क्वेश्चन क्या है भाई। यहाँ पे पूछ रहा है कि संबल शब्द का अर्थ क्या है। तो भाई इसका समझिए कि व्याकरण ही पूछ रहा है, इसको पर्यायवाची पूछ रहा है, तो ये व्याकरण से हम लोग मान सकते हैं। तो संबल शब्द का क्या अर्थ होगा भाई? तो संबल मतलब सहारा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सहारा हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे भी यहाँ पे दिया गया है आपका व्याकरण से ही है, रोम रोम कल्पने लगना का क्या अर्थ है भाई? तो रोम रोम कल्पना मतलब क्या होता है? बहुत खुश होना, बहुत निर्दयी होना, अत्यधिक लचाक होना, मतलब लाचार यहाँ पे होगा, लाचार होना, अत्यधिक दुखी होना। तो सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? अत्यधिक दुखी होना। रोम रोम कल्पने का अर्थ क्या होता है? तो अत्यधिक दुखी होना होता है। चलिए अब आगे देखते हैं आगे क्या है। फिर यहाँ पे है क्या है कि कृपा करुणा का में किस अलंकार है? तो यहाँ पे अलंकार हम लोग के पूछ रहा है, तो अलंकार क्या हो जाएगा भाई? तो इसमें कृपा करुणा अलंकार है, वो उस, उसमें अनुप्रास अलंकार है, ठीक है। कौन सा अलंकार है भाई? तो अनुप्रास अलंकार है। चलिए आगे देखते हैं। आगे यहाँ पे क्या है भाई, कह रहा है कि भारत में पहली मूक फिल्म बनाने का श्रेय किसे जाता है? तो मूक फिल्म मतलब अनबोलती फिल्म जो है वो किसको दिया जाता है भाई? तो दादा साहेब फाल्के को दिया जाता है। इनका बहुत नाम है इन सारे फिल्मों में, ठीक है। चलिए दादा साहेब फाल्के हो जाएगा जिनको, जिन्होंने मूक फिल्म बनाते थे, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से समाचार पत्र की आवाज़ माना जाता है। समाचार पत्र का आवाज़ किसे माना जाता है भाई? तो संपादकियों को माना जाता है। किसको माना जाता है? तो संपादकियों को माना जाता है। चलिए आगे देखते हैं, संचार प्रक्रिया में आने वाली बाधाओं को कहता मतलब कहा जाता है, ठीक है। संचार प्रक्रिया में जो आने वाली बाधा है, मतलब जो गंदी आवाज़ आता है उसको क्या कहते हैं भाई? फीडबैक कहते हैं, स्रोत या संचार कहते हैं, माध्यम चैनल कहते हैं, या शोर या नॉइज कहते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? शोर या नॉइज कहेंगे, क्योंकि हम लोग के जो रेडियो उडियो में जो हम लोग का नॉइज आता है वो कितना घटिया आता है। कभी कभी बात करते हैं हम लोग फ़ोन से तो उसमें शोर आता है, उसको क्या कहते हैं? नॉइज कहते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं कि भारत में प्रथम समाचार पत्र की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में प्रथम समाचार पत्र की शुरुआत कब हुई थी भाई? तो तीस मई उन्नीस सौ, अठारह सौ छब्बीस ईस्वी की, ठीक है, अठारह सौ छब्बीस ईस्वी को। आगे क्या है कि ऑल इंडिया रेडियो की विविध स्थापना कब हुई थी, ठीक है। तो ऑल इंडिया ए आई का स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ था। इससे पहले भी आपको पिछले वीडियो में बता दिया, ठीक है। अब क्या है, फोर्टीन है, जनसंचार के माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम कौन सा है भाई? तो सबसे पुराना कौन सा माध्यम है? प्रिंट माध्यम है। बार बार यही पूछा जा रहा है, क्या हो जाएगा? प्रिंट माध्यम है। उसके बाद आगे देखते हैं, संचार शब्द का उत्पत्ति चर धातु से हुई, ठीक है, जिसका अर्थ क्या होता है? तो चर मतलब होता है चलना, ठीक है, चर मतलब चलना होता है। कविता किस विधा के अंतर्गत आती है भाई? तो पद्यांश अर्थात पद्य के, पद विद्या के अंतर्गत आती है, ठीक है, पद्य विद्या के अंतर्गत आती है। आगे देखते हैं फिल्म संचार, ठीक है, फिल्म जनसंचार के किस माध्यम के अंतर्गत आती है? तो फिल्म क्या आता है भाई? दृश्य माध्यम एवं श्रव्य माध्यम दोनों देखा एवं सुना जाता है क्या? फिल्म, ठीक है। आगे देखते हैं कि मुद्रण की शुरुआत किस देश से हुई थी? तो आप लोग बताइए किस देश से हुई थी? जी हाँ, आप लोग को पहले तो आप पूरा आप बढ़िया जानते होंगे किस देश से हुई थी। चलिए अब आगे देखा जाए, आगे क्या है हमारा क्वेश्चन।
यहाँ पे दिया गया है, कह रहा है कि थर थर कांपोधरो में कौन सा अलंकार है, अलंकार यहाँ पे पूछ रहा है भाई, तो कौन सा अलंकार है? थर थर अर्थात दो बार यहाँ पे आ रहा है, इसलिए इसका कौन सा अलंकार हो जाएगा? पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं आगे क्या है। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन। चलिए आगे देखा जाए, आगे क्या कह रहा है भाई। यहाँ पे कह रहा है आगे कि संचार शब्द का चर धातु है, मतलब कौन सा धातु है भाई? संचार शब्द में कौन सा धातु जुड़ा हुआ है? तो आपको पता है चर धातु जुड़ा हुआ है, जिसे चर का मतलब क्या होता है? तो चलना होता है। चलिए आगा आगे देखा जाए आगे क्या है। तो आगे यहाँ पे है, कह रहा है कि पत्रकारिता लेखन के अंतर्गत क्या क्या आते हैं? तो संपादकीय आते हैं, समाचार आते हैं, आलेख आते हैं, इनमें से सभी आते हैं। क्या हो जाएगा? इनमें से सभी हो जाएगा। चलिए आगे देख, तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप लोग इसी तरह तैयारी कीजिए और तैयारी पूरा फुल करके जाइए आप एग्जाम सेंटर में और मन लगाकर एग्जाम लिखिए। चलिए फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद।